कि नमस्कार साथियों आपका स्वाधत है आज हम देखेंगे कि किस प्रकार से UDIT कार्ड बनाया जाता है वास्तव में जो इसके प्रयोग का एक नविंत मुधारन है UDIT कार्ड जो की बनाया जाता है स्वालंबंकार्ड.gov.in की साइट पर पहले हम देख रहे हैं इसका लिंक क्या है तो इसका लिंक है http//www.swavlambancar.gov.in यह इसका साइट है और अब हम देखते कि UDIT कार्ड होता क्या है वास्तव में जो जो विकलांग ससित्तिग्रण विभाग ने एक विशेश योजना बनाई है कि सभी जो physically challenged persons हैं उनके कार्ड बनाने के लिए तो इसमें जो होता है जिस प्रकार से आपका आधार कार्ड होता है और हर व्यक्ति का एक यूनिक identity होता है उसी प्रकार से ही समस्त जीलों में और समस्त राज्यों में भारत के अलग अलग जगों पर अलग अलग प्रकार से certificates बनते हैं तो इन सभी certificates को एक रूप में बनाने के लिए और एक ID प्रदान करने के लिए उनके लिए एक यूजना चालू की गई है उसका नाम है और एक सही आंकड़े पहचान करने की जरूरत है जिससे विविन प्रकार के योजनाओं का लाब लोगों को सही तरीके से दिया जा सके विविन प्रकार की जो सरकार की योजनाए होती उनका लाब इस पर नहीं मिल पाता कि हमारे पास आंकड़े सही तरीके से नहीं होते हैं और हम ठीक तरीके से नहीं जान पारते कि कितने लोगों को योजनाओं का लाब देना है किस प्रकार की दिक्कते लोगों को हो रही है इस प्रकार की चीज़ों को जानने के लिए यह यह योजना चालू की गई है तो इसका जो लिंक है वह एक बार फिर से देख लेंगे इसका द्वारा इसमें online भी apply किया जा सकता है और offline भी apply किया जा सकता है और जो offline apply किया जाएगा वह social welfare department समाज कल्यान विभाग जो हर जिले में होता है वहाँ पर आवे दिन जमा करना पड़ता है उसका एक PDF होता है जो साइट पर ही दिया हुआ है उस पर सभी फूम फिल अप करके डॉटा आप वहाँ पर जमा कर सकते हैं और चाहें तो online भी apply कर सकते हैं ऍरफ़न का उपन करने इस प्रकार का इस स्क्रीन दिखाए देगा इस की स्क्रीन में। यहां पर आप देखेंगे यह पूरा इसका पेज है यह देख सकते हैं और यहां पर एक लिंक दिया हुआ क्लांगता क्रामाट्वाण पद्रिम यहां पर आप देख सकते हैं इस जगह पर दिया हुआ इस पे डार्ट आउनलाइन आवजाग किया जा सकता है अगर कार्डग को गया है तो इसके लिए आविधन किया सकता है और आविधन करने के बाद कि इस्तिती क्या है वह देखी जा सकती है और यदि कार्ड बन गया विभाग की ओर से तो वह यदि क्लांगता कार्ड यूडी आईडी कार्ड डाउन्डूड किया रसकता है इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि इस पर आविधन करने के पाद यदि सारे रिकॉर्ड ठीक हुए तो जो व्यूडी डिपार्टमेंट है वह आपको कार्ड आपके घर पे पोस्ट के द्वारा प्राप्त हो जाता है अब हम रेप्लिकेंट का नाम मेडिल नेम और सरनेम यहां पर डालना है उसके बाद हिंदी में भी वही डालना है हिंदी में डालने के लिए आपको इंडी का इमी फॉंट का यूप करना पड़ेगा जिसमें हिंदी में लिखा जाता है उसके बाद है पिता का नाम माता का नाम डे एज जो है वो खुद आ जाएगा जैसे ही हम कोई डेट का चैन करेंगे आटोमेटिकली वह कल्कुलेट करेंगा और कितने वर्ष गें हैं वह यहां पर खुद से आ जाएगा जो भी डेट आप लेंगे उसके आधार पर यहां यहां पर बना देगा उसके बाद नीचे दिया हुआ है जेंडर मेल फिमेल जो भी है उसके बाद है फोन नमबर या अधर इसमें एक मेल आइड़ दिया रहेगा साथ ही जो आइडेंटिफिकेशन मार्क हैं अगर बॉडि आपड़ेगा कैटेगरी आप चुन सकते हैं स्ट्स्ट्स और जनरल जो भी हैं ब्लर ग्रूप देंगे इसमें मेरेटर स्टेटर्स देंगे आपने सेल्फ आविदन किया है या कोई और आपके बदल्य आवजन कर रहे तो इसमें विवरन डालेंगे इसके बाद एक फोटो का फिल्ड है फोटो में आपको 15 केवी से 500 केवी तक करना है मैंने सेंपल फोटो डिया हुआ है जैसे ये तो इसको ले लिए यहाँ पे और एक सिगनेचर आपको यहाँ पर डालना है तो सिगनेचर भी आपका 3 केवी से लिए 500 केवी तक रहेगा तो सिगनेचर भी यहाँ आ जाएगा मैंने सेंपल के तौर पर एक सिगनेचर रखा हुआ है यहाँ पर इसके बाद आप एड्रेस डालेंगे आपका कि आपका पता क् प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट लगाना है या तो आधार लगा सकते हैं या इसमें बहुत सारी डॉक्यूमेंट का विवरन दिया हुए जिसे आप देख सकते हैं आधार काड है ड्राइविंग लाइसेंस है अधर है डॉमेशिल सर्टिफिकेट पासपोर्ट रासन आप इसमें लगा सकते हैं इसके बाद फिर आपसे पुछेगा पर्मानेंट एड्रेस क्या है यदि आपका पर्मानेंट एड्रेस और करिस्पॉंड एड्रेस जिसमें आपको पत्र चाहिए वह समान है तो कोई दिक कदमी आप से में सबाउट चुन सकते हैं यहां पर और एड्रेस अलग है जो पर्मानेंट एड्रेस आपके घर का है वह और कुछ और है यहां पता कुछ और है तो आप यहां पर बात डाल सकते हैं उसके बाद पुछेगा कि qualification कैश्ण है कि इस प्यान दियाए जो भी चीज एस्टरिक्ट knock यहां पर जैसे बाद आएगा disability details इसमें डालना है तो यस करेंगे तो उसका डालना पड़ेगा कि कब जारी हुआ उसको scan करके इसमें लगाना पड़ेगा और यदि certificate नहीं है तो आपको नहीं करना पड़ेगा साथ ही यदि आपने certificate है करके इसमें सेलेक्ट किया है तो इस्विंग अधरिटी रजिस्ट्रेशन नंबर ऑफ सर्टिफिकेट और इस्विंग सर्टिफिकेट जारी करने वाले व्यक्ति का पहचान सीमों ने किया है यह मेडिकल बोर्ड ने किया है वह डालना पड़ेगा और किस दिन पर यह जार आप्शन चुनकर इसमें डाल सकते हैं इस प्रकार से और कब से है या तो कि किसी समय से हुआ है वह आपको चुनना है उसके बाद डिसेबिलिटी एरिया की बॉड़ी के किस पार्ट में प्रॉब्लम हुआ जिसके कारण आवेदन किया जा रहा है उसको डालना है इसके अगर कहीं से वारत हैं तो उसका विवरन डालना है या वीपेल है एपेल है वो सारे विवरन आपको डालने है आडेंटेटी प्रूफ आपको डालना है जिससे पता चल से कि जो आवेदन करने वाला रहती है वो आधर है आधार कार्ड ड्राइविंग लाइसेंस पैन अगर आप चाहते हैं कि आपके डेटा को भारत सरकार यूज़ कर सके तो आप आई एग्री शेयर आधार इंफॉर्मेशन विद गोर्नमेंट डिपार्टमेंट करेंगे और यह चाहते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट का जो डिटेल है वो किसी से शेयर ना किया जाए तो अप डालेंगे और आपके सेयर करेंगें जैसे ही आाप सेयो करेंगे तो आपको एक मैसे जाएगा यदि आपने फोन नमबर यहाँ पर डाला है मोबाइल नमबर कैसे अब किया है या मेल अगारा दिया है ध tuo तो आपको mail ID पे भी message है कि आपका यह नंबर generate हुआ है और उस unique नंबर के आधार पर फिर बाद में आप चेक कर सकते हैं कि status क्या है जो यहां पर आपने देखा था सुरू में अपने आवेदन की स्थिकी पर नजर रखें तो इसमें आप अपने आवेदन नंबर को डाल कर दे लब करते जाएंगे और कोई यदि दिक्कत आती है तो आपके जिले में इस्ति समाज कल्यान विभाग में आप बात कर लेंगे तो इसी प्रकार की परिसानी होने पर यह आपका स्वाल कर दिया जाएगा और जैसे ही आपका कार्ड बनेगा तो फिर आपको एक तो यहां पर मेल आइडी आपने दिया हुआ है तो उस मुबाइल आइडी या मेल आइडी पर भी मेसेज आएगा कि सर्टिटिकेट बन गया है आप ले सकते हैं और और साथ ही जो प्रिंटेट कार्ड है वह आपके हां पोस्ट पर आएगा इस प्रकार का सुईधागा उप्योग करके आ आपके पहचान वालों या आपके रिष्टेदारों जिनके भी UDID कार्ड बनाने हैं उनके लिए आप आवेदन कर सकते हैं साथ ही यदि आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट सब्मीट करने में कोई परिसानी हो तो इसमें एक PDF भी दिया हुआ है जिसको डाउनलोड करके प्र आवेदन को जमा करके फिर उसका कार्ड बनाने किलब प्रोसेस आगे पढ़ जाएगा आज के लिए इतना ही साथियों इसमें हम आपको और अधिक जानकारी भुष्से में देते रहेंगे आपसे अनुरूद है कि अधिक सथिक हमारे साइट से जूड़कर हमें अपना सहयो चैनल से जूड़ सकते हैं साथ ही सुसौलमंबन कार्ड टॉट जोड़ इन है उसका भी लिंक हमने वीडियो के नीशे में दिया हुआ है इस पर क्लिक करके सीज़ेरी साइट पे पहुंचा जा सकता है हमारे वीडियो देखने के लिए आपका दसनिवास साथियों नमस्कार झाल